मैं आपको एक अपडेट दूं कि मैं अभी हाउस अरेस्ट में हूं। I am under house arrest, actually worse than house arrest, कि हमारी ये जो मांगे हैं Ladakh के संरक्षण की, वो भारत के प्रधानमंत्री जी तक पहुंचे और वो उस पर कुछ कार्यवाही करे। Ladakh में ही नहीं, पूरे भारत से समाचार आए, अलग-अलग जगहों पे लोगों ने कहीं अनशन, कहीं पूजा की और बाहर सोए। तो मैं सभी का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आप लोगों ने इतना साथ दिया। सिंपैथी सपोर्ट होता है, मगर यहाँ ऐसा हालत है कि कहने को मेरी हिफाजत के लिए मुझे हयाल हमारे इंस्टीट्यूट में सीमित किया गया है, मगर मेरा मूवमेंट, मेरा आना जाना सब रिस्ट्रिक्ट किया गया है। पुलिस की बहुत भारी प्रेजेंस है यहाँ पर। जब मैंने घोषणा की थी कि मैं खारदुंगला पर अनशन करूँगा, सूचित करते हुए कहा, और कई दिनों बाद आखिरी दिन में उनका एक पत्र आया कि खारदुंगला पर बहुत खतरा है, बहुत ठंड है, जानवर हैं वगैरह वगैरह, cock and bull story जैसा, और आपको अपने विद्यालय यहाँ हयाल में करना चाहिए। क्या देखा कि 26 जनवरी को जब सुबह बहुत जल्दी 4-5 बजे ही यहाँ पर पुलिस के आवाज़ें सुनाई दी, बस भर के पुलिस, गाड़ियाँ पुलिस की, और मैं थोड़ा हैरान सा हुआ कि ये इतना क्यों हो रहा है कि 26 जनवरी जिस दिन हमने संविधान अपनाया, उसी दिन इन सारे नियम कानूनों का हनन हो रहा था, चिथड़े चिथड़े हो रहे थे। पुलिस के जवान बहुत ही विवश और मजबूर नज़र आ रहे थे, क्योंकि वो ऊपर के दबाव के कारण सही गलत सब उनको करना पड़ रहा था। वो खुद बहुत परेशान थे। हिफाजत, मेरी सुरक्षा ऐसी कैसी कि जिसमें मेरी ही जान जा सकती थी, तो उनका सुरक्षा का कोई परवाह नहीं था। बस उनको ऊपर से बहुत स्ट्रॉन्ग ऑर्डर्स थे कि किसी भी हालत में इनको यहीं लाना है। सोचता हूँ तो पता लगता है कि ये मेरे सुरक्षा के लिए नहीं, बल्कि प्रशासन की, यूटी एडमिनिस्ट्रेशन अपनी सुरक्षा के लिए कर रहे हैं। वो चाहते हैं कि मेरी आवाज़ रिस्ट्रिक्टेड रहे यहाँ कैंपस में, जो कि लेह से काफ़ी दूर है, क्योंकि सुरक्षा उनको उनके सरकार की चाहिए, जिसकी नाकामियाँ वो छुपाना चाहते हैं। यूटी के बहुत बड़े 6000 करोड़ का फंड है, ऐसा कहा जाता है, मगर इतना ढीला ढाला प्रशासन है कि इसका बहुत बड़ा हिस्सा तो वापस चला जाता है लैप्स होके। हालांकि कहा गया था कि Ladakh का बजट नॉन लैप्सेबल होगा। एक हिल काउंसिल यहाँ पर है, लेह में एक, कारगिल में एक, उनको मिलता है कोई 500 करोड़, यानी कि 8-9% जो बजट का है वो जनता के चुने हुए प्रतिनिधि फैसला करते हैं, बाकी 92% पे एक लेफ्टिनेंट गवर्नर अपना मनमानी करते हैं, मैं तो कहूँगा, क्योंकि ये पैसे जब खर्च नहीं हो रहे हैं तो वापस जा रहा है। कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं है जो इसके विरुद्ध हो। मैंने आपको कहा था, BJP के तो ये पहला चुनावी मैनिफेस्टो का मुद्दा है सिक्स्थ शेड्यूल संरक्षण। कांग्रेस, आम आदमी पार्टी, नेशनल कॉन्फ्रेंस, सब के सब इसके लिए आवाज़ उठा रहे हैं, तो फिर ये पॉलिटिकल नहीं है। मगर फिर भी कोई सिक्स्थ शेड्यूल की आवाज़ उठाए तो उसे एफआईआर कर दिया जाता है। कोई प्रोफेसर्स जिन्होंने अपने प्रोफाइल में सिक्स्थ शेड्यूल की मांग का जिक्र किया, उन्हें कहीं का कहीं ट्रांसफ़र कर दिया गया। और यहाँ तक कि एक एंटरप्रेन्योर हैं जिन्होंने सिर्फ ये कहा कि अभी तेल और चावल महंगे हो गए हैं, उन पर एफआईआर कर दिया गया। ऐसी मनमर्जी चल रही है। ये तो वही सिक्स्थ शेड्यूल है जिसे हर पार्टी ने अपने टॉप मैनिफेस्टो में रखा था, सरकार ने भी। अगर ऐसा ही होता रहा तो बदकिस्मती ये होगी कि Ladakh जैसे इलाके में, जो कि बहुत ही संवेदनशील है, जहां लोग इतने राष्ट्रभक्त हैं, वो एलियनेट हो जाएंगे और फिर क्या पता मिलिटेंसी तक ना पहुंच जाए, ऐसा मैं डरता हूं। तो ये कहूँगा अमित शाह जी से, कृपया आप हस्तक्षेप कीजिए, आप तक बातें नहीं पहुंचती होंगी, ज़मीन पर लोग बहुत दुखी हैं इस यूटी से, जिसके मन मर्जी से Ladakh एक अंधेर नगरी सा बन गया है। जर्नलिस्ट को आप बताएं कि आप 30 मिनट ही मिल सकते हैं, वो बेचारे वापस चले गए क्योंकि 30 मिनट में कुछ नहीं हो सकता था। तो इसी तरह वो काटना चाहते हैं ऐसे हर अवसर को जिससे कि मेरी आवाज़ दुनिया तक पहुंचे और जिससे कि हाईलाइट उनके नाकामियों पर हो। पर्यावरण और उसके संरक्षण तक अपने आप को सीमित कर रहा था, मगर जिस तरह से उन्होंने मुझे अब एक तरह से रिस्ट्रिक्ट कर रखा है, मुझे लगता है कि ये आवाज़ आप लोगों तक पहुंचने की ज़रूरत है। मैं चाहूँगा कि आप लोग भी इसके लिए आवाज़ उठाएं। भारत एक बनाना रिपब्लिक नहीं है, भारत विश्व का एक सबसे अग्रसर देश है। उसमें एक जो उसका सर का ताज है, वो अगर अंधेर नगरी बन जाए तो दुनिया के लिए हम क्या बताने के काबिल रह जाएंगे। कि वो उससे भी ज़्यादा बुलंद जाए, ऐसा आप ही कर सकते हैं। That I will not make any comments or issue statements or make public speeches, hold, participate in public assemblies, any activity related to recent events in Leh district at present time, since it has potential for endangering peace. और मेरा सिग्नेचर चाहते हैं, यानी कि मैं अपने हाथों आर्टिकल 19 के जो मुझे freedom of expression, freedom of movement दिया जाता है, वो उनके हवाले करूं, मैं अपने आप को अधिकारों से वंचित करूं। तो मैंने कहा, ये तो सबसे अच्छी बात होगी, मैं तो खुशी खुशी आपके जेल में जाना चाहूँगा। अरे साहब, जो आदमी खारदुंगला के -40 में मरने से नहीं डरा, वो आपके डिटेंशन से डरेगा? हमारे स्कूल के तीन मासूम युवा शिक्षकों को, जिनका कोई दोष नहीं है, थाने ले गए हैं और उनको सताया जा रहा है, ताकि उनको बचाने के लिए मैं ये साइन करूं। तो ये हथकंडे हमारे एलजी साहब अपना रहे हैं यूटी प्रशासन को चलाने के लिए। एलजी साहब, इस दर पर तो मैं कहूँगा आप बहुत मेहनत कर रहे हैं Ladakh जैसे शांत क्षेत्र में भी मिलिटेंसी का बीज बोने के लिए। जिस तरह आपने नौजवानों को बेरोज़गार रखा है, फिर उन पर एक के बाद एक जुल्म सितम ढाए जा रहे हैं। ऐसा हो भी सकता है, मगर याद रखिएगा, हम आपको कामयाब नहीं होने देंगे। आज के यूटी से तो हम जम्मू कश्मीर में ही बेहतर थे, मगर ये भी बताऊं कि कल का यूटी मुझे उम्मीद है कि बहुत ही सुनहरा यूटी Ladakh होगा। और एलजी साहब, आपको ये भी बता दूं कि इस ईगो वॉर में आपने मुझे हाउस अरेस्ट में तो रखा है, आपने 20-15 पुलिसकर्मी यहाँ तैनात किए हैं। आपको ये ख्याल है कि ये पुलिस के नौजवान कितने पिस रहे हैं? ये तीन रातों से -20 में इधर चक्कर लगा रहे हैं, बिना किसी टेंट के, बिना किसी हीटिंग के। उनका मिसयूज सोच सकते हैं तो उनका वेलफेयर भी थोड़ा बहुत सोचते, उनको कोई तंबू, टेंट, हीटर दे देते तो आपका बहुत मेहरबानी होता। धन्यवाद।